Hello Dosto, स्वागत है आपका मेरी चैनल mr a talk में। तो दोस्तों iss video me हम बात करने वाले हैं कि आप अपने Aadhar card me mobile number है उसको लिंक kaise कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, आप अपने Aadhar card me mobile number add करना चाहते हो तो kaise ऐड करना है वो मैं यहाँ पे आपको बताने वाला हूँ। तो दोस्तों चलिए वीडियो पूरा देखिए बिना स्किप किए, और अगर आप मेरी चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन को ज़रूर क्लिक करें और iss video में एक लाइक ज़रूर दे दें दोस्तों। हाँ दोस्तों, चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
तो दोस्तों सबसे पहले यहाँ पे Aadhar card की ऑफिशियल वेबसाइट पर चले जा चले आना है। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है दोस्तों। तो यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करना है और ऑप्शन मिलेगा गेट आधार। गेट आधार के नीचे बुक एंड अपॉइंटमेंट वाला ऑप्शन मिलेगा, उस पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखो बुक एंड अपॉइंटमेंट वाला ऑप्शन है, वहाँ पे नीचे जो भी आप अपडेट करना चाहते हो, मतलब कि वो यहाँ पे है कि नहीं आप देख लो, यहाँ पे इतनी सारी सर्विसेज आप अपडेट कर सकते हो। तो दूसरा ऑप्शन है बुक टू अपॉइंटमेंट, ये उस पर हमें क्लिक करना है। उस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना है, सीधा जो सिलेक्टेड है वैसे ही रहने देना है और आपको यहाँ पे अपना mobile number डालना है। तो mobile number आप यहाँ पे कोई भी डाल सकते हो, आपके पास जो भी हो, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पे कैप्चा डालना है और सेंड ओटीपी पे क्लिक करना है। तो देखो ओटीपी सेंड, यहाँ पे जो mobile number हमने डाला है उसमें एक ओटीपी सेंड हुआ है। तो ओटीपी आने के बाद आपको एंटर ओटीपी वाले जो ऑप्शन है उसमें आपको ओटीपी डाल देना है और सबमिट ओटीपी एंड प्रोसीड पे क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद हमें अभी Aadhar card को अपडेट करना है, mobile number ऐड करना है, तो अपडेट नंबर पे क्लिक करना है। यहाँ पे हम जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे एक पोर्टल ओपन हो जाएगा। ओके दोस्तों, पोर्टल ओपन हो चुका है। अभी यहाँ पे हमें नेम डालना है, तो हम यहाँ पे जिसका भी Aadhar card है उसका नेम पूरा एज पर आधार यहाँ पे डाल देना है। उसके बाद आधार नंबर भी यहाँ पे आपको डाल देना है, तो जो बारह डिजिट का नंबर है वो भी यहाँ पे आप डाल दो। उसके बाद यहाँ पे बहुत सी सर्विसेज है, हमें mobile number सिलेक्ट करना है क्योंकि हमें mobile number अपडेट करना है, ठीक है। उसके बाद प्रोसीड पे हमें क्लिक करना है। ओके, यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना है, mobile number ऐसे ही रहने देना है, नेम और सबमिट एंड प्रोसीड पे क्लिक कर दो। यहाँ पे दोस्तों I agree वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे सबमिट पे क्लिक कर देना है। तो दोस्तों देखो, your application has been created, application हो चुके हैं। अभी बुक अपॉइंटमेंट पे क्लिक करना है। तो अभी यहाँ पे एक अपॉइंटमेंट आपको लेना है, तो उस पर आप जैसे ही क्लिक करोगे तो यहाँ पे दोस्तों अपॉइंटमेंट का ऑप्शन खुल जाएगा। आप यहाँ से अपने सिटी के नेम से सर्च कर सकते हो, पिन कोड से भी आप सर्च कर सकते हो दोस्तों। तो जैसे आप यहाँ पे सर्च करोगे तो आधार सेंटर आपको जितने भी नज़दीकी है वो यहाँ पे शो हो जाएंगे। उसके बाद कोई भी आधार सेंटर जो आपकी नज़दीकी का है वो आधार सेंटर में आपको बुक अपॉइंटमेंट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है।
जैसे ही क्लिक करोगे तो जो ग्रीन है यहाँ पे वो सारी अवेलेबल डेट्स है, तो उस पर आपको क्लिक करना है और आपको अपॉइंटमेंट ले लेना है। कोई भी जो यहाँ पे राइट साइड पे जो टाइम शो हो रहा है टाइम भी आपको सिलेक्ट करना है और नीचे सबमिट पे क्लिक करना है। तो दोस्तों जैसे आप सबमिट पे यहाँ पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको एक और ऑप्शन पूछेगा। देखो यहाँ पे ऑप्शन एक और पूछेगा कि amount to be paid fifty rupees, तो आपको फिफ्टी रुपीज़ पे करने हैं, लेकिन कहाँ पर? पे एट सेंटर, सेंटर पे पे करने हैं। यहाँ पर आपको ऑनलाइन कोई पेमेंट नहीं करना है दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, जैसे ही यहाँ पे आप अभी कंफर्म पे क्लिक करोगे तो जो आपका यहाँ पे एक पीडीएफ जनरेट हो जाएगा और वो पीडीएफ लेके आपको आधार सेंटर में जाना है दोस्तों। तो जैसे आप आधार सेंटर में वो पीडीएफ लेके जाओगे तो आपका जो डिटेल्स है वो वहाँ पे वेरीफाई होगा और उसके बाद आपका mobile number है वो ऐड करवा दिया जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों ऐसे ही आप अपना आधार में जो mobile number है वो ऐड कर सकते हो, Register कर सकते हो बड़े ही आसानी से। जी हाँ दोस्तों, आधार में mobile number link करना बहुत ही आसान है और ये तरीका बहुत ही सरल है दोस्तों। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब ज़रूर करना। और other Aadhaar card related videos description में दिए हैं, आप वहाँ पे जाके भी देख सकते हो दोस्तों।